पानी पीने के लिए यहाँ पे एक चापाकल का भी व्यवस्था नहीं है। आप सोच सकते हैं कि यहाँ पे छठ व्रती जो आएंगे, यहाँ पे जो बाहर से राहगीर आएंगे, परदेसी आएंगे, उनको किन किन परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। नमस्कार, मैं अमित चौरसिया और आप देख रहे हैं नालन्दा दस्तक। आज हम मौजूद हैं islampur विधानसभा क्षेत्र के एक छोटे से गांव के आहरा पर, जिसको आप बोल सकते हैं कि एक तालाब है बगल में हमारे और यहाँ पे गड्ढा है। मेरा दिखाने का मकसद सिर्फ इतना है कि आप भली भांति जानते हैं पूरे बिहार और उत्तरप्रदेश में छठ का एक अलग ही महत्व है। तीन दिन भूखे रह करके छठ व्रती अपने व्रत को संपन्न करते हैं। गांव से, अपने घर से माथे पे दौरा लेकर के छठ घाट जा कर के वहाँ पे पूजा अर्चना करती हैं। अब तो कुछ हाँ, मर्द भी छठ व्रत को अपनाने लगे हैं, लेकिन छठ व्रत, छठ घाट के पास जाने का रास्ता क्या है उससे हम आपको रूबरू करवाएंगे। देखिए, यहाँ पे एक अलंग है, पानी का बहाव आया था और ये टूट गया था, लेकिन इसको देखने के लिए ना तो यहाँ के जनप्रतिनिधि कोई हैं और ना ही समिति के कोई अध्यक्ष है। मैं आपको एक खुशी की बात यह है कि जब मैं यहाँ के पूर्व जो आ, समिति के अध्यक्ष थे उनसे मैंने बात किया तो उनका कहना था कि हम अपने खर्चे से इसको मरम्मत करवा देंगे, लेकिन वो कितना सही साबित होता है वो दो दिन के बाद ही पता चलेगा। हालत इस सिर्फ ये रास्ता का ही नहीं, छठ घाट का हालत आप आपको दिखाएंगे तो आप कहेंगे हे भगवान, ये कैसा छठ घाट है। तो चलिए हम छठ घाट का भी आपको हाल दिखाएंगे। वहाँ पे मैंने आपको रास्ता दिखाया, उससे आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि छठ व्रतियों को और राहगीरों को आने में कितना परेशानियों का सामना करना पड़ता होगा। आप मतलब कि जितना भी छठ घाट जाने का रास्ता होता है वहाँ पे आपने देखा होगा कि फोर व्हीलर और टू व्हीलर आसानी से चला जाता है, लेकिन अर्जुन सेरथुआ में घाट पे जाने के लिए सड़क तो दूर, यहाँ पे आरी के सहारे, मेढ़ के सहारे जाना पड़ता है। हम कैमरामैन से गुजारिश करेंगे कि वो आरी को दिखाए कि कितना परेशानियों का सामना करना पड़ता होगा। छठ व्रती तो किसी प्रकार चल जाते हैं, अगर किसी कारणवश यहाँ पे टू व्हीलर कोई आने के लिए सोचे, टू, टू व्हीलर से कोई आने के लिए सोचे तो उसे एक बार नहीं हज़ार बार सोचना पड़ेगा। अभी हमने अर्जुन सेरथुआ से छठ घाट आने वाले रास्ते से रूबरू करवाया। आप देख करके अंदाज़ा लगा लिए होंगे कि कितना किन किन परेशानियों से, किन किन कठिनाइयों से छठ व्रती छठ घाट तक आते हैं। अब हम आ पहुँचे हैं जहाँ पे छठ व्रती अपना व्रत करते हैं और यहाँ पे पूजा पाठ करके तीन दिवसीय छठ का मतलब कि समाप्ति करते हैं। हाँ, हम यहाँ पे देखिए दिखाते हैं, यहाँ पे ना तो अर्घ देने के लिए ना तो घाट है ना ही कुछ है। हम यहाँ पे अंदर जा कर के आपको दिखाते हैं कि इसका क्या हालत है। यहाँ पे कादो है, पानी है, लेकिन छठ व्रती के लिए किसी भी प्रकार का कोई सुविधा मुहैया समिति के द्वारा नहीं करवाया जाता है। हाँ देखिए हम यहाँ पे इतना पानी है और पानी का बहाव, ये नदी है, ये नदी यहाँ से स्टार्ट होकर के बहुत दूर तक जाती है और अभी हम पानी में हैं। यहाँ पे सिर्फ कादो ही कादो है, रेत एक भी नज़र नहीं आएगा आपको यहाँ पे। हाँ और भी ये ये जो छठ घाट है, यहाँ पे ना ही सिर्फ अर्जुन सेरथुआ के लोग छठ घाट पे आते हैं, बल्कि जहानाबाद जिला के केउर, कसियामा आदि गांव के लोग भी आते हैं। जहानाबाद के सिवा गया जिला के भी लोग यहाँ पे छठ पूजा अर्चना करने आते हैं। उस घाट का हम आपको दृश्य दिखाएंगे और चलते हैं उस घाट पे। मैंने उस घाट का आपको दृश्य दिखाया और इस घाट का भी दृश्य कुछ वैसा ही है। ये जो घाट है, यहाँ पे अर्जुन सेरथुआ गांव के लोग खास करके छठ व्रती यहाँ पे आकर के अर्घ देते हैं। शाम वाली, शाम वाला छठ हो या फिर सुबह वाला छठ हो, यहाँ पे छठ व्रती आते हैं और आ करके अर्घ देती है। हाँ, यहाँ पे भी किसी भी प्रकार का छठ घाट नहीं है, यहाँ पे भी भगवान भरोसे ही अर्घ दिया जाता है। अगर थोड़ा सा आप आगे बढ़ेंगे तो आपका अस्तित्व पता नहीं चलेगा, इतना पानी है अंदर। अभी तो हम यहाँ पे मतलब कि स्टार्टिंग पॉइंट पे हैं, किनारे में हैं। यहाँ पे देखिए एक बल्ली है, ये लकड़ी है, इससे भी छठ व्रतियों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। अगर आप थोड़ा सा आगे जाएंगे, अभी तो हम यहाँ पे हैं, मतलब कि अगर बोला जाए कि चार पाँच कदम और आगे जाते हैं तो फिर आप बाहर आना आपके लिए मुश्किल होगा, जो खास करके तैरना नहीं जानते हैं। ये तो हमने रास्ता और छठ घाट का दृश्य दिखाया, अब आपको दिखाते हैं यहाँ का धर्मशाला का क्या स्थिति है, यहाँ का मंदिर का क्या स्थिति है, क्या क्या सुविधा है। पानी पीने के लिए यहाँ पे एक चापाकल का भी व्यवस्था नहीं है। आप सोच सकते हैं कि यहाँ पे छठ व्रती जो आएंगे, यहाँ पे जो बाहर से राहगीर आएंगे, परदेसी आएंगे, उनको किन किन परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। चलिए कुछ और भी दृश्य आपको दिखाते हैं। तो आपको छठ घाट का दृश्य दिखाया, रास्ता का दृश्य दिखाया और यहाँ पे क्या क्या सुविधा है उससे मैंने आपको रूबरू करवाया। सुविधा की तो बात ही मत करें, ना ही यहाँ पे छठ व्रतियों को कपड़ा बदलने के लिए किसी भी प्रकार का गृह है और ना ही पानी पीने के लिए चापाकल है। एक यहाँ पे घर है, इसी में मतलब कि मजबूर होकर के छठ व्रती अपना कपड़ा चेंज करते हैं। लेकिन इसका भी हालत क्या है, इसके अंदर का मैं आपको दृश्य दिखाता हूँ। इसके अंदर ऐसा है कि आप आकर के आप वीडियो के माध्यम से आप देख सकते हैं कि इसका क्या स्थिति है, इसका क्या अस्तित्व है। यहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई सुविधा नहीं है। समिति के लोग क्या करते हैं ये हमें नहीं मालूम, लेकिन यहाँ का क्या हालत है ये आप देख करके रूबरू हो जाएंगे, अंदाज़ा लगा लेंगे कि समिति के अध्यक्ष और समिति के लोग, समिति के कार्यकर्ता क्या करते हैं। और आगे भी कुछ है, इस गृह के बाहर क्या क्या सुविधा है उससे हम रूबरू करवाएंगे। कैमरामैन से दरख्वास्त है कि वो बाहर चलें। और यहाँ पे खपड़ैल मकान था, स्वाभाविक है कि पानी पड़ा और ये ध्वस्त हो गया।
खुशी की बात यह है कि यहाँ के जो ग्रामीण है, ग्रामीण युवा हैं, वो प्रत्येक साल के भांति इस साल भी छठ घाट को साफ करने के लिए प्रण ठान लिए हैं और हर साल भी सफाई करते हैं। उस सफाई में यहाँ पे कुछ लोग भी हैं, कुछ बच्चे भी हैं, वो भी शामिल हैं। आ, देश दुनिया के तमाम खबर देखने के लिए बने रहे हमारे साथ। आ, अपने सहयोगी संकेत के साथ कैमरामैन गौतम के साथ नालन्दा दस्तक, islampur. ले लो, चल। हम्म।